दोस्तों आपने बच्पन से ही किताबों में पढ़ा होगा कि धर्ती गोल है और ये अंत्रिक्ष में लगतार घूमती रहती है ये अपनी धूरी पर भी घूमती है और सूर्य का चकल लगाते वक्त भी आगे बढ़ती रहती है लेकिन दिक्कत ये है दोस्तों कि ये खगोली गटना है जिसकी वज़े से धर्ती के घूमने को हमने कभी अपने आखों से नहीं देखा है और ना ही कभी महसूस किया है लेकिन दोस्तों आज हम आपको धर्ती को गोल-गोल घूमते हुए भी दिखा देते हैं जिहां एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसने सभी को सोचने पर मजबूर कर दिया है क्योंकि ये वीडियो बता रहा है कि हमारे धर्ती अपने अक्ष पर किस तरह से गोल-गोल घूमती है आप अपनी स्क्रीन पर ये वीडियो देख रहे होंगे जिसमें आप प्रत्वी को घूमते हुए देख सकते हैं यह वीडियो अब तेजी के साथ वाइरल हो रहा है अंत्रिक्ष में इंसान की कदम पढ़ने के बाद वो अंत्रिक्ष के रहस्यों का उद्गाठन करते हुए तमाम वीडियो हमें इंटरनेट पर दिख जाते हैं ऐसा ही एक धरती के रोटेशन का टाइम लेप्स वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं इसमें आप पेड़ पोधों और जील के साथ धरती को भी घूमता हुआ देख सकते हैं दरसल इस शांदार और हेरत अंगेज धरती के रोटेशन वाली वीडियो को 19 जुलाई 2020 में करेटर नेशनल पार्क में कैद किया गया था इसमें एक कैमरे को स्टेबलाइज कर पूरी रोटेशन को कैप्शर किया गया था विज्यान और खासकर स्पेस में दिल्चस्पी रखने वालों के लिए ये वीडियो काफी खास है अब अगर आप इस वीडियो को लेकर थोड़ा और सोचें कि यह वीडियो आखिर किस तरह से सूट किया गया होगा तो हम आपको ये भी बता देते हैं और यहां तकि आप भी इस तरह का वीडियो सूट कर सकते हैं और धरती की घूमने को लाइव अपने आखों से देख सकते हैं दरसल वीडियो को बनाने के लिए कैमरे को एक मोटर से कंट्रोल की गी रिंग में फिक्स किया गया है अब मिलकी वे जिस तरह ऐसे घूम रहा था उसका मोमेंट इस कैमरे में कैद होता गया इसमें तारे फिक्स हैं लेकिन धरती पेड़ पोधों और पाने के साथ घूमती हुई दिखाय दे रही है सोसल मीडिया प्लेटफोर्म एक्स पर इस वीडियो को कोस्मिक गायक्स नाम के अकाउंट से सेर किया गया है इसके साथ कैप्सन दिया गया है धरती अंतिक्स में घूमती हुई वीडियो पर कई लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया और कहा कि ये बहुत खुबसूरत है वहीं एक यूजर ने तो मजाक भी किया कि इसलिए मुझे दिन भर चकर आते रहते हैं खेर दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप इसे किस तरह से देखते हैं और क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है जो भी आपकी राय हो कमेंट में लिकर हमें जूरू बताइएगा